कुढ़नी विधानसभा उपचुनाव के लिए लगातार मतगणना जो है वो आगे बढ़ रही है और जो कांटे का मुकाबला वहां देखने को मिल रहा है वो इस बात का संकेत है कि तमाम विरोधी दल मिलकर भी भारतीय जनता पार्टी को एक तरफा शिकस्त नहीं दे पा रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी जिसके पास इस वक्त अलायंस में अगर बिहार में बात की जाए तो ऑफिशियली सिर्फ और सिर्फ पशुपति कुमार पारस हैं और अगर बाहरी सपोर्ट के तौर पे बात की जाए जो पिछले उपचुनाव के बाद से हमने देखा था चिराग पासवान है। मतलब रामविलास पासवान वाली लोक जनशक्ति पार्टी के दोनों धड़े इस वक्त केवल बिहार में BJP के साथ हैं। उसके बावजूद बिहार में भारतीय जनता पार्टी जो है वो अकेले टक्कर दे रही है महागठबंधन को। हमने देखा था अगर पिछले विधानसभा उपचुनाव की बात करें गोपालगंज में और मोकामा में, तो मोकामा में कोई फैक्टर नहीं था, ये बात सबको मालूम है। मोकामा में अनंत सिंह ही फैक्टर थे और वहां पर उसके बावजूद BJP ने लड़ाई में अपने आप को उतारने की कोशिश की और कहीं ना कहीं अपने संगठन के बूते BJP एक हद तक सामने खड़ी भी नजर आई। हालांकि वहां मुकाबला पहले से तय था कि जीत किसकी होगी, नीलम देवी जीती, लेकिन गोपालगंज में एक तरफ जो महागठबंधन के उम्मीदवार थे उनको BJP उम्मीदवार ने हराया और इस वक्त जो कुढ़नी विधानसभा सीट है जो आरजेडी की सिटिंग सीट रही और आरजेडी ने यह सीट JDU को दे डाली इस बार उपचुनाव में, वहां पर भी कांटे का मुकाबला दिख रहा है। शुरुआती बढ़त BJP उम्मीदवार के पास रही, पांचवें राउंड में JDU उम्मीदवार ने वापसी की, उसके बाद छठे राउंड से लेकर के सातवें आठवें राउंड तक जो Manoj Kushwaha है वो पीछे रहे, जो JDU उम्मीदवार हैं। नौवें राउंड में Manoj Kushwaha ने फिर वापसी की, दसवें राउंड में वापसी की और अभी जिस वक्त ये खबर आपको बता रहे हैं ग्यारहवें राउंड तक Manoj Kushwaha के पास तकरीबन डेढ़ हजार वोटों की बढ़त है, लेकिन लगातार नजदीकी मुकाबला बना हुआ है वहां पर। और इसी मुकाबले और इसी कांटे की लड़ाई के बीच ये सवाल भी उठ रहा है कि क्या चाचा भतीजे की जो जोड़ी है बिहार में, यानी Nitish Kumar और Tejaswi Yadav की जोड़ी, वो सात गठ, गठबंधन में शामिल सात घटक दलों के बावजूद BJP को एक तरफा शिकस्त नहीं दे पा रही है, या BJP इस सात दलों के गठबंधन को कड़ा मुकाबला दे रही है उपचुनाव में। यह बेहद दिलचस्प स्थिति है। और कुढ़नी में हार जीत जो भी जिसके हिस्से आए, नतीजा चाहे जो भी सामने आए, लेकिन इस वक्त जबकि तेईस राउंड में वोटों की गिनती पूरी होनी है, ग्यारह राउंड की गिनती पूरी हो चुकी है, उस वक्त जो लड़ाई देखने को मिल रही है वो लड़ाई अपने आप में बड़ा विश्लेषण करने लायक होगा। और चुनाव नतीजे आप सामने आएंगे तो हम आपको बताएंगे विस्तार से कि दरअसल <clears throat> बिहार में वोटों का अलाइनमेंट कैसे हो रहा है और क्या गोपालगंज में और मोकामा में जिस तरह Tejaswi Yadav का ग्राफ नीचे जाता दिखा था Nitish Kumar के साथ आने के बाद, वो ग्राफ एक बार फिर से कुढ़नी में भी नीचे गया है या तेजस्वी उसको डैमेज कंट्रोल करने में सफल हुए हैं। नतीजा क्या आता है इस पर हमारी नजर रहेगी, लेकिन अपडेट जो है वो लगातार First Bihar पे हम आपके लिए लाते रहेंगे। नमस्कार।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.